नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Global Vyapar में, जहां पे हम डिस्कस करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में, कस्टम ऑक्शन के बारे में और बिजनेस के बारे में। तो आज जो ऑक्शन मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, इस ऐसे ऑक्शन के बारे में ना आप लोगों ने पहले कभी सुना होगा ना कभी देखा होगा। ये जो ऑक्शन है ये बहुत ही यूनिक ऑक्शन है और कभी कभार ये ऑक्शन होता है और मेरे ख्याल कई सारे लोग इस ऑक्शन के ताड़ में बैठे रहते हैं कि कब ये ऑक्शन होए और हम इसमें बोली लगाएं। तो क्या ऑक्शन है, किस डेट में होने वाला है, किस तरीके से आप इसमें पार्ट लेना पार्ट ले सकते हैं, आ, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार ही तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सीधा मैं आप लोगों को एमएसटीसी की वेबसाइट पर लेके चलता हूं और दिखाता हूं कि ऑक्शन की क्या डिटेल है। तो देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों को ऑक्शन का जो नंबर है वो मैं दिखा देता हूँ। ऑक्शन का जो नंबर है वो है वन फोर ट्रिपल थ्री और ये ऑक्शन की जो एन आर ओ ऑफिस द्वारा किया जा रहा है, ये एयर इंडिया द्वारा किया जा रहा है, एयर इंडिया के N R O office, Delhi based office द्वारा ये ऑक्शन किया जा रहा है। ऑक्शन का जो इंस्पेक्शन डेट है, स्टार्टिंग इंस्पेक्शन डेट वो है पाँच नौ दो हज़ार इक्कीस, क्लोजिंग जो है इंस्पेक्शन डेट की वो है बीस नौ दो हज़ार इक्कीस, यानी बीस इस महीने की बीस तारीख तक आप इस मटेरियल को देखने के लिए जा सकते हैं। मटेरियल के बारे में अब मैं आप लोगों को आगे बताता हूँ। मटेरियल देखिए, इस ये जो ऑक्शन है आ, ये आईजीआई एयरपोर्ट में किया जा रहा है। आ, पूरी की पूरी आ, इसमें एड्रेस भी दिया हुआ है, T one Chefair building New Delhi IGI airport. ठीक है, ये सारी चीज़ें नॉर्मल जो होती है ऑक्शन में वो है। एक्चुअल आइटम क्या है? आइटम जो है इस बारी दो Aircraft auction में आए हुए हैं। Aircraft auction में, जी हाँ, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना, Aircraft auction में आया हुआ है। हाँ, Aircraft का जो है ये सिर्फ ये लोग Aircraft का हल देने वाले हैं। हल क्या होता है Aircraft का? Aircraft की जो पूरी सीधी वाली बॉडी होती है उसको हल कहते हैं। साथ में उसका विंग भी मिलेगा, साथ में उसका लैंडिंग गियर भी मिलेगा। हाँ, इन्होंने क्या चीज़ मेंशन की हुई है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए, Aircraft का जो मॉडल है वो है aircraft A three twenty classic. A three twenty Air India चलाता है। मैं बताता हूँ, इसका मैन्युफैक्चरर जो है वो एयरबस है, यानी Airbus A three twenty classic aircraft है, जो कि कमीशन किया गया था आपका नाइनटीन नाइन्टी थ्री में। अब जाके उसको रिटायर करके ऑक्शन किया जा रहा है। ठीक है, मैं डिटेल थोड़ी सी बता देता हूँ लॉट नंबर वन की, जिसमें कि एयर एक Aircraft है, aircraft A three two zero classic. ठीक है, Air India limited intends to sell. ठीक है, ठीक है, ठीक है। देखिए, without thrust reverser engine, A P U S C duct, transplanting sleeves, avionics components, hydraulics components, structural components like panel, control surface, any major L R U, rotable components E T C for sale on is where is condition. ठीक है, विदाउट इंजन वगैरह। देखिए, ये जो सारी इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है ये आपको नहीं मिलने वाली, सिर्फ आपको बॉडी बॉडी मिलेगी, उसके साथ आपको लैंडिंग गियर मिलने वाला है। हाँ, लैंडिंग गियर आपको इसके साथ मिलने वाला है। ठीक है, इसका जो इसका क्या है, इसका प्री बीड ए एम डी आपको जमा करने पड़ेगा, यानी कि इसमें इस ऑक्शन में आपको पार्ट लेना है तो आपको तीन लाख रुपए पहले जमा करने पड़ेंगे, तभी आप इस ऑक्शन में बोली लगा सकते हैं। इंस्पेक्शन के लिए कोई भी जा सकता है, बट अगर आपको इस ऑक्शन में बोली लगानी है तो आपको तीन लाख रुपये पहले जमा करना पड़ेगा। ठीक है, जीएसटी एज एप्लीकेबल पाँच परसेंट है। ठीक है, देखिए नोट इन्होंने दे रखा है, hull is including of A C alternate landing gears, wheels, brakes, radome and AC doors, यानी ये सारी चीज़ें आपको मिलने वाली है। यानी जो कंप्लीट Aircraft का हल है वो मिलेगा, साथ में उसके जो विंग्स हैं वो तो ऑब्वियसली होंगे, मेरे को लगता है बिना विंग्स के कोई क्या करेगा ना उसको कुछ कर पाएगा। आ, तो आपको Aircraft हल मिलने वाला है, साथ में लैंडिंग गियर मिलने वाले हैं, दरवाजे मिलने वाले हैं और रेडोम, रेडोम मुझे पता नहीं क्या होता है, आप गूगल कर लेना या मैं डाल दूंगा फोटो आप लोग यहाँ पे रेडोम क्या होता है। Nineteen three three, nineteen ninety three में ये कमीशन किया गया था। लैंडिंग गियर का इन्होंने नंबर दे रखा है। इसका टोटल Aircraft का जो वेट है इंक्लूडिंग ये सारी चीज़ें वो है ट्वेंटी फाइव टन्स, ठीक है, ट्वेंटी फाइव टन का ये Aircraft है। सेकंड वाले Aircraft की तरफ आते हैं। सेकंड वाला Aircraft भी सेम Aircraft है, aircraft A three two zero classic, aircraft A three two zero classic, same इसकी डिटेल है, सेम एग्जैक्टली सारी चीज़ें सेम है। इसमें भी आपको कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम नहीं मिलने वाला, जैसे कि रिवर्स इंजन गियर्स वगैरह, हाइड्रोलिक्स कंपोनेंट्स, स्ट्रक्चरल जो भी कंपोनेंट्स अंदर के होते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम होते हैं, वो चीज़ आपको आप लोगों को नहीं मिलने वाली। हल मिलेगा, लैंडिंग गियर मिलेगा, साथ में उसके जो विंग्स हैं वो मिलेंगे और दरवाजे मिलेंगे। तो अब ये किस लोगों के और किस काम आने वाला है, मैं आप लोगों को बता दूं, रिसेंट ईयर्स में हमारे देश में थीम्ड रेस्टोरेंट्स और थीम्ड बार्स वगैरह बहुत फेमस हुए हैं। कोलकाता में, आपके हमारे हरियाणा में, आपके पंजाब में बहुत सारे थीम्ड बार एंड रेस्टोरेंट्स खुले हुए हैं रिसेंट ईयर्स में। तो ये उन लोगों के बहुत ज़्यादा काम आने वाला है जो कि इस तरह की प्लानिंग करते हैं। ऑब्वियसली इसका जो बिडिंग है वो काफ़ी हाई जाने वाला है, क्योंकि प्री बिड ई एम डी ही सिर्फ तीन लाख रुपए है। तो ऑब्वियसली इसकी जो बिडिंग है वो काफ़ी हाई जाने वाली है और जिनकी कैपेबिलिटी है, जिनकी श्रद्धा है, वही इसमें बिडिंग करने वाले हैं। और इस तरह का जो थीम्ड रेस्टोरेंट खोलने का सोच रहे थे, कई लोग आजकल कंटेनर में रेस्टोरेंट खोलते हैं, थीम्ड बोट्स में रेस्टोरेंट खोलते हैं। Aircraft वाला तो बहुत ज़्यादा फेमस है क्योंकि Aircraft में कई लोग ट्रैवल नहीं कर पाते, तो ऑब्वियसली आके खाना खाना ज़रूर पसंद करेंगे उसमें। तो वो लोग इस चीज़ को देख सकते हैं। और अगर आप लोगों को इस ऑक्शन में पार्ट लेना है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और पता कर सकते हैं कि किस तरीके से सारा प्रोसेस इंडिया में काम कर काम करता है, किस तरीके से ऑक्शन में पार्ट लेते हैं, किस तरीके से रजिस्ट्रेशन होती है। फिर भी थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूँ, मैं वैसे भी हर वीडियो में बताता ही हूँ कि किसी भी ऑक्शन में इंडिया में जो भी ऑक्शन होता है वो आपका एमएसटीसी द्वारा किया जाता है। एमएसटीसी द्वारा मेजर ऑक्शंस किए जाते हैं। इसके अलावा भी दो चार और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो ऑक्शन करते हैं। तो एमएसटीसी द्वारा मेजर सारे ऑक्शंस किए जाते हैं इंडिया में। और इसकी जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस होती है वो है वो होती है ग्यारह हज़ार आठ सौ इंक्लूडिंग जीएसटी, जो कि आपको एक बार कराना है। उसके बाद आप कस्टम ऑक्शन और ये दूसरे तरह के जितने ऑक्शंस होते हैं, Aircraft के ऑक्शंस, आपके ऑयल इंडिया के ऑक्शंस, मशीन के ऑक्शंस, स्क्रैप के ऑक्शन, सारे ऑक्शंस में आप पार्ट ले सकते हैं। वन टाइम फ़ीस होती है, लाइफ टाइम के लिए आपका रहता है। तो उसके बाद अगर आप कोई भी गलती नहीं करते, कुछ उल्टी सीधी बिडिंग वगैरह नहीं करते, तो आपका आईडी पासवर्ड आपका क्या कहते हैं सस्पेंड नहीं होता है और आप किसी भी ऑक्शन में पार्ट ले सकते हैं। तो इसका जो टर्म्स एंड कंडीशंस इन्होंने बड़ा बड़ा करके नीचे लिखा हुआ है, टर्म्स एंड कंडीशंस भी मैंने पढ़े हैं। टर्म्स एंड कंडीशन में इन्होंने मेजरली यही चीज़ बोली हुई है कि जो पेमेंट है वो किस तरीके से करनी है और उसके बाद जो बिडिंग हो जाएगी, जो सक्सेसफुल बिडर है उसको इस मटेरियल को हैंडल करने में जो भी कॉस्ट होगा वो बिडर का ही होगा। ये एयर इंडिया या उनके कोई भी एम्प्लॉयज़ इसमें कोई भी खर्चा नहीं करने वाले, किसी तरह का कोई असिस्टेंस नहीं देने वाले। तो जो भी मशीनरी है, लेबर का जो भी खर्चा होगा वो आपका होगा। तो और ये ऑक्शन के अलावा मैं इस चैनल पे कई तरह के ऑक्शंस लाता रहता हूँ, आप चाहे तो लाइव ऑक्शंस देख सकते हैं।
मैंने कई तरह के लाइव ऑक्शंस भी कवर किए हैं, आप जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं कि लाइव ऑक्शन में किस तरीके से बिडिंग होती है, किस तरीके से माल को देखा जाता है। तो और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं इस चैनल पे इस तरह के वीडियोस लाता रहता हूँ regarding auctions, regarding custom auction, regarding business, regarding import export, regarding e commerce import export, ये सारी चीज़ें मैं इस चैनल पे कवर करता हूँ। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और ऑक्शन के साथ, किसी और इंपोर्ट एक्सपोर्ट की वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you दोस्तों मेरे चैनल पर बने रहने के लिए और इस वीडियो को देखने के लिए। नमस्ते।